नमस्कार चर्चा के इस अंक में आपका स्वागत है मैं हूँ आशुत उस्चुकृ भारती जंता पार्टी के नेतरत में राज सरकार का एक साल का कारेकाल पूरा हुआ इस अवसर पर मुख्यमंत्री योगी आदितनाप ने साल भर में अपनी सरकार के कामकाच का ब्योरा दिया साथ ही भरस में योजनाईं भी बताई साल भर पहले सूबे के इतिहास पर अगर नज़र डाले तो उस वक्त भी सपा की पूर बहुमत की सरकार थी प्रदेश को विका देश के हालात और आगे बढ़ने की उम्मीद की चुनवती के साथ मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ के सामने थी सड़क बिजली पानी किसानों की कर्ज माफी के साथ सुरू हुआ सफर पिछले महीने इन्वेस्टर समिट के रूप में बीते एक सालों के में सामने आया है एक बार फिर पीछे मुणे कर देखने की जरूरत है वादों दाओं के बीच साल भर का बाद निस्पक्ष मीमान सा स्वस्त लोगतंत्र का अंग है और इसी जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में इस वक्त मौझूद है अर्थ सास्त्री डक्टर अर्विन मोहन और राज़नी सास्त्र में के प्रौकता डक्टर रूद्पताब जी आप लोगों का बहुत स्वागत है डक्टर रूद्पताब एक साल योगी सरकार के पूरे हो चुके और जिस तरह से सरकार ने आज अपना पूरा वयोरा दिया पूरे साल भर के काम काचका जो कुछ भी किया एक बुकलेट भी जारी की एक साल नहीं मिसाल क्या कहें गया अगर क्या फूलपूर और गोलगपूर चुनाओस अगर आप जोड़ के देखें जो वास्तों में इस प्रदेश की जनता को क्या कुछ एक साल में मिला है अगर एजेंडे को विकास का मापक बनाते हैं तो सरकार पहले एक साल में कई लच्छों को पाने में सफल रही हाला कि सुर्वात जितनी धमाकेदार रही थे इंटी रोमियो स्कॉड के साथ वह बात में कंट्यूby नहीं हो पाया लेकिन वह बात में नि Buddh गर ऋंकिन रूप में बदल गया वह पती है कि अपरादियों के देखते हैं अपरादियों के दिकक्रत पर मानना चाहिये कि हूं अच्छा लगां लगाया दूसी बात अखलीoser कार के दावा था उस मेट्रो सरकारी विफल कहा होती हैं सरकारी विकास के पैमाने पर वहीं विफल होती हैं जब वो पुराने सरकार के काम को रोक कि अपना नया एक एजंडा ले आती है नहीं योजना उसी के समना अंतर चाहिए रहती है योगी सरकार की खुबी यह रही कि उसने पिछली सरकार के जो विकास के मानक थे, उनको आगे बढ़ानी की कोसिस की, उसने मेट्रो को रोका नहीं, उसने मेट्रो के काम को और तेजगत से बढ़ा है, कल ईस्री धर्णन की फिर से मुलाकात हुई मुखंतरी योगी जी से, और उस पर फिर से बात हुई कि हाँ हम लोग को कहा तक ले जा मेट्रो नहीं लागू है, जिस गुजरात मॉडल को मांगके योगी जी प्रधामंत्री बन गें, मोदी जी प्रधामंत्री वहने, वहाँ पर मेट्रो नहीं चलती थी, फिर भी विकास के विग्यापनों में सबसे उचा था, आप मेट्रो को विकास का इक माणा करान सकते है दक्टर रुद्र पता, मैं आपके फास आऊंगा, कई सारे से चीज़ें आपने उभारी हैं, लेकिन हमें लगता है कि जो हमारा प्रसंग है, उस प्रसंग पर पहले बात हो जाना जरूरी है, डक्टर अर्बिन मोहन, मैंने एक लाइन में अपने सुरवाती उसमें कहा कि व आपकों को ठीक करने की, सिक्षा की बेवस्था ठीक करने की, और उसके बाद इसमें अवस्थापना संबंधी, जो मूल भूत हमारी की दिक्कते हैं, उसको आगे ले जाने के लिए, एक दिश्कों क्या आपको भी दिखाई देता है, पहला सच यह है कि अभी तक एक साल में यह सरकार का मिक्स बैग है, कुछ सफलता हैं और कुछ विफलता हैं, सफलता, इन्वेस्चर समिट एक बड़ी सफलता है, जिस स्केल पर यहां पर इन्वेस्चर्स आये, लबब चाल लग अठाइस अजा करोर का कमेंट्मेंट हुआ, यह सवाकती होगा है, लेकिन दूसरा करोर का क्रियानवन होने वाला है, लेकिन अभी यह वादे हैं, और एक अर्शास्त्री होने के नाते, मैं क्रियानवन देखना चाहूँगा, क्योंकि पिछले 20 वर्श का इतियास है, कि उत्तर प्रदेश लगातार, पूरे इंदुस्तान के समी प्रदेशों में, कभी भी ज करनाटा के त्यादी के उपर रहें, गुजराद के उपर इंवेस्मेंट अट्रैक्ट किया है, तो UP के अट्रैक्टिव दिस्टिनेशन है, यह इंवेस्टर सम्मेट उस दिशा में एक अच्छा कतम है, कन्वर्जन UP का हमेशा बहुत बुरा रहा है, मैं देखना लेकिन मेरा जो बड़ा कंसरन है, इस सरकार ने अपने चुनावी वादे किये थे, जिसमें विशेशूप से इंप्लाइमेंट जनरेशन का था, इंडिस्टिलाइजेशन का था, यह जो बड़े वादे थे, आज अगर आप देखें, तो पूरे हिंदुस्तान में भी और उ यू-पी में किसी भी तरीके से जो इंकम जनरेशन का प्रोसेस तो बढ़ गया है, मुझे लगता है कि जो अभी आपने भूलपुर और गुरकपुर की वाद की थी, यह वाद्निंग सिगनल्स हैं, इस सरकार के लिए और के इन सरकार के लिए, मेरी बात भी समझते हैं, सरक कम से कम, एक साल कम समय होता है, लेकिन सरकार कम से कम देख बिए, मेरी भी समय होता है, लेकिन सरकार कि झनता कम से कम वो रूड मैप देखना चाहती है। जमता की तरफ उतने ही गंभीर है या नहीं? डक्टर नुत्पताब जी एक बहुत अपूर बात या है कि एक साल के वल हुआ है. और अगर जोने केंदर सरकार के साथ तो थोड़ा समय ज्यादा होता है, लेकिन उस वक्त हम कह सकते हैं कि सपात की सरकार थी उत्तर प्रदेश मे और तमाम सारी योजनाएं, जो केंदर सरकार लाना चाहती थी, उसको सार्थक्ता के साथ यहां पर नहीं लाया जा सका, अब दोनों जगहों पर सरकारें एक हैं, एक साल का समय भीता है, आपने भी जिक्र किया कानून ब्योस्था कि अगर हम उसको जो है विभागवाई से जो चुनवतियां थी, खास्तोर पर जो चुनावी मुद्दे के रूप में चुनवतियां थी, कानून ब्योस्था की बात थी, जिस पर आपने कहा कि कहने कहीं, एंटी रोमियो स्कॉर्ट से लेके इन काउंटर तक जो बात आई है, उसमें सरकार सफल दिखाई देती है, ल दिखाई देता है, वास्तों में किसानों के प्रती सरकार गंभीर है, गर्ना किसानों का बकाया भुकता, उसको भी सरकार ने पूरा किया। लोग आगे जाके रोजगार मांगते, थाक के साथ मांगते, तो वो आने वाले समय के रोजगार को एक अच्छी कदम से बांधा गया है, मुझे लगता है यह जो साड़े दसलाख विद्यार्थियों ने पैच्छा छोड़ी है, यह योगी सरकार के एक कामियाबी के तौर आगे बढ़ करेंगे, लेकि प्रदेश के लिए एक सुनहरा भविस के तौर पे यह आगे बढ़के प्रदान मंतरी बार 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 इस बात का जिकर करते हैं कि सरकारों को जबाब दे है और जिम्मेदारी पूर बेखार करना चाहिए, जो जन भरोसा है, जो उन्हें मिला हुआ है, उसको कायम रखना चाहिए, एक साल बीत चुके हैं, उतरप्रदेश की तमाम समस्याओं से आ होना ठीक नहीं है, बिल्कुल नहीं ठीक है, उस पर आप कितना सरकार को देखे अभी प्रदेश सरकार के अगर हम बात करें तो यह समय शायद नहीं आया कि जन भरोसे पर सवाल नहीं उठा है, और अक्सर इलेक्शन बहुत तरीके के अलाइनमेंट्स में चाहिए, वो एक स इस बात से पूरी तरह इस बात को मानता हूँ, कि जो अभी जिस तरीके से बोर्ड की परिक्शा कराई हैं उत्तरकुदेश बोर्ड की, मुझे लगता है, यह स्वागत्य हो गया, बहुत समय से यूपी बोर्ड की क्रेडिबिल्टी पूरी तरीके से करतम होती चाह रही है, वो रिस्टोर हो रही है, और यह बिलकुल महत्पूर नहीं है, कि दस लाग बच्चे दान नहीं दे पाए, क्योंकि हम यह ही चाहते हैं, जो इंताहन दे, वो जो डिजर्व करता वही पास होना चाहिए, यह ही उनके बविश के लिए भी ज़रूरी है, यह एक सच है, दूस जो कार्जमाफी का था लग कि 36,000 करोड है, क्योंकि इस सरकार ने एक सिंगल गो में उसको देने की कुशिश ती, यह हमेशा आपके पूरा जो वहुस्ता है, बचेटरी वहुस्ता उसको दारशाही कर देती है, परणाम यह है कि आज जो capital component होता है बचेट का, वो पूरी त हम क्या कर सकते हैं, यह हमें तब सोचना चाहिए था जो हमें इलेक्शन में commitment कर रहे थे, और जब आपने इलेक्शन में commitment किया तो उसको पूरा करना चाहिए, यह उसका दूसरा पहलू, एक अर्शास्त्री की तरह मुझे लगता है, उससे प्रदेश को नुक्सान हुआ है, वरना यह सका और अच्छा क काम कर सकते हैं, इस से बड़ी गलती नहीं हो सकती, कभी बी कर्ज माफी से, कुछ निए के किसान का कुछ यह उसकता, क्रिशी को अड्रेस नहीं कर रहे हैं, तब तक आप अगले पांच साल के बाद फिर वही इसको आवन पर कड़े होगे। मैं चाहूँगा कि सरकार को अब जगना पड़ेगा, यह समझना पड़ेगा किसान परिशान क्यों हैं, किसान कर्च की वजये से नहीं परिशान है किसान क्रशी के नेचर के लिए परिशान है। करने की दिशा में पहला कदम होगा लेकिन वह कंप्लीट रोड मैच चाहिए। लेकि उत्रप्रदेश एक ऐसा प्रदेश है जहां जो डेटा सर्स कर रहा है हर साल लगबख बेड़ लाग करोर का खादियान सड़ता है इसका लगबख 30 प्रदेश जो करीब तालिस से पालिस करोर का खादियान उत्रप्रदेश में जड़ जाता है इसलिए सबने जाता है कि आपके पास लोजिस्टिक्स लाइंस नहीं है आपके एस वेरहाउस नहीं है आपके पास कोल्चेन नहीं है और इसको ठीक करने के लिए 2007 की जो गवर्मिन इंडिया की रिपोर्ट है वही सब करने यह कुछ समय चाफ्तर अजा करोड चाहिए थे हम उन्यस से कैंबिस रिफॉर्म कर रहे हैं इसी साल अगर आप देख लें तो पचास लाग करोड से जादा सर्कारें कर्च करेंगी 24 लाग करोड करीब गें सरकार और बाकी सरकारें मिलके लगबग पचास से साट लाग करोड करने जाए हैं बजट से हम वो 78,000 करोड नहीं ढूल पाए परिणाम अगर आप इसको प्लग कर दें तो उत्तर प्रदेश में जो नुकसान हो रहा है हर साल लगबग 40-45,000 करोड और यह किसका नुकसान है यह पूरस्ट ऑफ जो सबसे गरीब किसान है उसका नुकसान परिणार ले उसकामर्डाइब, यह जाना ने है राजनीतियार्टी जाया T tables अन्हीं बहुत्ता क्यों बीचार करते हैं? वार-बार इसतरा के लोगल भावन वान माफ कstep कुछ भी दिदा या और ठीकी यह इस वजे से क्योंकि सरकार चुनाओ नहीं लड़ती है, चुनाओ राजनीतिक दल लड़ते हैं, सरकार लोग प्रिय वादों को ही लेकर चलती है, उसका हमेशा से मानना है कि करजमाफी एक आसान तरीका है, जिससे वो एक बार सरकार बना चुके है, और पिछली सरकार ने, मनमोहत सिंग जी की सरकार ने इस बात की पूस्ट की थी, कि आपकर जमाफी करके एक बार आ सकते हैं, तो जब तक राजनीतिक दल अपने इस बात पर नहीं सोचेंगे कि क्या लॉंग टर्म में फायदा करता है, किसी राजनीतिक दल को आपने कभी परियावरन मुद्दे प कि आपने बता है, ये गंभीर मुद्दा है, लेकिन सरकारों को अगर जो वास्तों में जो जनता के लिए काम करने के लिए उत पर हैं, उनको काम करना चाहिए, उस पर सोचना चाहिए, ड़क साब दो बुद्दे ऐसे थे, जब सरकार बनीत्र योगी सरकार, भुक मंतरी के आयते हैं, एक गढ़ा मुक्त अभियान था, सरकों पर, निस्चित रूप से इंडिकेट करता था कि भीते पांव सालों में उत्तर पुदेश में सरकेल नहीं रह गई हैं, और दूसरी बिजली की समस्या, इतना चले रोसनी में हैं अभीता है, मुझे लगता है कि बयानबा सरकार ने वाकई कर दिया है, तो एक वाइट पेपर लेकर क्या है, क्योंकि दोनों बड़े मुद्य है, और आम जनता से डिरेक्ली रिलेक्टेट है, मुझे लगता है कि जब तक वाइट पेपर नहीं आता है, तब तक सर्फ बयानबाजी है, आंकडे हम चाहते हैं, लेकिन सरकार को डिग्लेर करना चाहिए, कि बिजली की उपलपता जिलेवार बदल गई है, गड़ों की ये स्थिति है, जो खास तौर पे महत्पूर्ण योजना है, जहां पर आपने विशरी शूट से इंटर्वेंशन किया है, ये वह सरीके के इंटर्वेंशन जिसमें सरकार को पूरबान चल एक्सप्रसवे हो, या आगरा एक्सप्रसवे में जो कमिया रह गए थी उसको दूर करने की, या फिर गुंदेलखंड का एक्सप्रसवे हो, ये कितना परवर्तन ले आएगा और सरकार कितना कुछ काम कर पाईगा, ये सबसे बड़े परवर्तन है, आगर पाद्यान है, तमाम तरीके के कमर्शिल क्रॉप्स हैं, जिनको आप देश दुनिया में मखवाजान से कनेक कर सकते हैं, लेकिन ये सबड़ जाता है, उसके लिए इस तरीके की जो कनेक्टिविटी है, वो फिनॉमेनल ट्रांस्वर्मेशन ला सकती है, जरूरत भी इस बात क करने होंगे, उसके रावंड मंडी करने होंगे, जब ये लोजिस्टिक्स लाइन साथ में डेवलप ہوगी, अपने में बड़ान श्रूजन का बड़ा हिस्सा है, उस दिशा में हमें ब्लूपृंट चाहिए, जैसे अभी जो इनिविस्टिर समिट क्याब आप कर रह थो, उस लेकिन इसको आपको तीजी से टेकप करना होगा, यह लगिस्टिक्स पाग प्रेड हो जानी चाहिए और उसे महत्पुर यह लगिस्टिक्स लाइज बन जानी चाहिए आपका Eastern Corridor है, Eastern Corridor आपका सीधे वरांटी भी कनेक्ट हो रहा है अलाकि मेरा मानना था कि Eastern Corridor को देता है, लेकिन जिस भी फॉर्म में है, इसको अगर आप जल्दी जल्दी अगर आप क्रेड कर पाएंगे, तो निश्यत तोर पर यह बगर ट्रांस्वर्मिशन लाएगा, जो खाधियान जिसके अभी हम सड़ने की बात कर रहे थे, इस लाइन के अलांग, आप इसमें माओं को भी देखा, योगी सरकार के रूप को भी देखा, इनके कामकाज को भी देखा, अगर सारे एक साल के कामकाज को, थोड़े से सब्दों में कहें, और साथ में अगर दस नंबरों में हम पूछे कितना नंबर देना, आप टीचर है, अकसर नंबर दिया करते हैं, काफ उन्होंने मेंटेन करके रखी है, बाकी चीजे फिर साइड लाइन आती है, आपके पास अच्छे होटल्स है कि नहीं, आपके पास इंटरनेशन एरपोर्ट है कि नहीं, उसके बाद क्या फिर आपके पास याता है, आपके अच्छे साधन है कि नहीं, लेकिन जो कानून उन्ह पर काम किया है वो यह लोगी सरकार का दिखाई पड़ता है पबले के बीच में अगर आप गाउं पर भी जाए तो वहां भी दिखाई पड़ता है दो और उसके बाद जो पैच्छार्थियों का और सच्छा यूपी बोल को लेके लोगों का विश्वास जगा है कि पैच्छा करनाओ नहीं लड़ सकते हैं लेकिन इन्वेस्टर समेट वो एक चीज है जिसे जो नीकल करके आएगा उससे चुनाओ लड़ सकते हैं रज़ता है आप देखे देखिए चनाओी राजनीत बिल्कुल अलग है पिछड़ा और दलीत का जो गठमंदन होता है आप पिछली बा पाला बदल लिया था और इस वजे से चुनावी राजनीत बिल्कुल अलग राजनीत है वो एकदम अलग चलती है लेकि मुझे लगता है सरकार के इन तीन कामों पे जो पहले एक साल में दिखाई पड़े जनता के बीच में गए उन इन तीन कामों में और एक चौथी बात भर चाचार नहीं है तो ये एक जो सासन के प्रति लोगों के बीच हों भाओ है वो उसको प्ताक्तवर कर रहा है तो अपने भाषा में दो चीजें करी जिसका जिकर उन्होंने कि एंटी करॉप्चन पोर्टल भी जो है हम लांच करेंगे और इसके साथ साथ दूसरी बार जो ए इसकोलों में चात्र की संख्या विवढ़ी हैं लेकिन कई चुनुतिया आप सामने लिखाए देती हैं जिक्षा मित्र के निउट की लेकर और सहाय करद्धाय निउट को लेकर किया कुछ है तो जिस सारी कि अभी डग सा भी कह रहे थे कहीं जो शिक्षा में खास तौर पर सरकार ने भी बात कहीं कि हम लखों नौगया लेकर आ रहा है सरकारी चेत्र में, लिकिन सरकार की capacity limited है, सरकार इस प्रदेश के युगाओं को रोजगार ना तो दे सकती है, नहीं उसका काम है, लेकिन सरकार को एक catalyst के रूप में काम करना होगा, ताकि प्रदेश में एक ऐसा व काई पड़ेगा, अवशकता एक blueprint की है, हम बातें बहुत कर रहे हैं, हम कह रहे हैं बिजली आ गई, हम कह रहे हैं कि आने वाले समय में क्रिशी चेत्र की उतपादक्ता दुगनी कर देंगे, यह कहानिया है, हमें कहानियों के आगी जाना पड़ेगा, प्रदेश को roadmap नहीं है, साल में हमारी इतनी अपिक्षा जरूर है कि roadmap clear होना चाहिए और आप उस पर चलते हुए दिखाई पड़े, जो दूसरी news आ रही है कि कई सारी ministries में कई जगें पर इस साल का 70% तक budget खर्च नहीं हो पाया है, यह first indicator है कि आपने चलना नहीं शुरू किया, यह सबसे गागों में यह खबरें आ रही है कि जो budget रिलीज होना था वो अब रिलीज हो रहा है, मार्च में और फ़ररी में, आप अप एच्छा कैसे कि सिवाए फर्जिफिकेशन के ऐसी इस्तिती में expenditure नहीं हो सकता है, साल बर में खर्च होने से जाज़ा जरूरी है कि पूरे साल ब मुझसे हर साल सवाल में पूचेगा, मैं पांच साल मुझसे वरोसा करिये और मैं अपनी report प्रेजन करूँगा, अभी तो सरकार खुद अपना काम बताने के लिए खड़ी है, मेरा मनना यह है कि साल बर किसी भी प्रदेश सरकार के assessment के लिए नाकाफी है, लेकिन खास तर प में रियाट नहीं करना चाहूंगा, मेरा मानना है कि फिलाल हम इनको छे नंबर से जादा मेन ही दे पाऊंगा, लेकिन छे नंबर भी तब तक ही दे रहा हूं क्योंकि अभी आप मुझसे पूछ रहा हूं, मैं अगले साल जरूर क्योंकि लगबाग मिट्टम पहुंच रहा हम लोग भी देंगे, जट्ता के साथ मिल के देंगे, 22 तरों के साथ होंगे, रुद्परताब जी इस पूगा एक साल का जो पुष्का आज का कारिकर्ण था मुक्तमत्री की जो मुक्तमत्री का भाशन था, दो सब्तों में जानना चाहूंगा, कितनी उम्मीद, कितनी आसा बाकी बचे सालों के लिए आपको दिखाएंगे, जब लाइन की तीसरी वात उन्होंने बोली तो उन्होंने कहा कि मैंने एक वादा करके आया था और पाल्टी ने मेरे वादा किया था कि आप भष्टाचार मुक्त सासन दीजेगा, और मैं उस पर ख़रा उतरनी के कोसिस कर रहा हूं, उम्मीद करता हूं आपको वो समझ में आ रहा होगा, मुझे मेरा यही मानना है कि उनकी उसी बात को मैं आगया बढ़ाता हूं, कि सासन अभी तक भष्टाचार विहिन दिख रहा है, और यह एक आसा की ने जरते हैं, अभी तक योगी जी की अपनी निजी चवी साफ सुत्री है, और ऐसा कोई कारण भी नहीं लगता कि वो करॉप्शन में लिक्ष होने का उनके साफ कोई कारण नहीं लगता, यह चवी उनका सबसे बड़ी USP है, इसको उनको स्ट्रेंदिन करना चाहिए, निश्यत तोर पर एक इमानदार चवी उनको बहुत आगे ले लेकिन प्रदेश इमानदारी के साथ साथ विकास भी चाता है, बिल्कुर निश्चित रूप से 22 करोण जनता की समस्याओं का समधान जादुई छड़ी के माध्यम से नहीं किया जा सकता है, वादे चुनाव जीतने के लिए होते हैं, लेकिन उनको धरातर पर आने के लिए किया गया, मिश्चित रूप से जो हमारे एक्सपर्ट है, उन्होंने योगी सरकार की पीठोकी है, बेरी गुर्ना सही गुट को दिया है, सरकार चलती हुई दिखाई दे रही है, उत्तर प्रदेश की जनता को भी यह पेच्छा है, कि जो उसने समर्थन दिया है, उस कि जिए 캇पूरी लगी गिला है, उस समर्चित को दिए्जा झेधा है, उसने समर्चित की पार चलती है, उस भी ये एक्सवरत की जनता है, वगने हिए है, उस समर्चित रु़ के ओिव तो कि उसे यन् G. exatamente सूणते हैं, समर्चित बोच्बरी धितम्या का झालती है,